हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम computer से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे। आपके HPSSC JOAIT 939 के लिए इम्पोर्टेंट होंगे और आपके HP high court में जो computer अवेयरनेस आएगी उसके लिए भी इक्वली इम्पोर्टेंट होंगे। तो देखिए, बेसिक्स फंडामेंटल्स हैं, आप अपनी नॉलेज परख सकते हैं कि आपने कितना प्रिपेयर किया है या नहीं भी किया है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं, बिकॉज आई विल ट्राई कि जितना भी जहाँ पर पॉसिबल हो मैं आपको हिंट देता चलूँ, चीज़ों को जितना मुझे पता है मैं बताता चलूँ साथ में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Computer is an electronic machine, ये तो आप सभी जानते हैं। Option two is the right answer. Next question है आपका, the word computer has derived from which of the following language. देखिए, इस तरह के क्वेश्चन समटाइम पूछ लिए जाते हैं क्योंकि देखिए बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, कोई ध्यान नहीं दिया कि कोई ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, बट कंपटीशन जैसे बढ़ रहा है, टफ क्वेश्चंस भी आ रहे हैं और समटाइम इतने ईजी क्वेश्चन आ जाते हैं जिन्हें हम इग्नोर करते हैं। तो यहाँ पर जो आपका है computer जो है वो लैटिन वर्ड से आया, इंग्लिश से बहुत कम होते हैं, अदरवाइज होते ही नहीं है। लैटिन हो गया, आपके ग्रीक हो गया, यहीं से आपके ज़्यादा वर्ड बनते हैं। Computer का मतलब होता है literally to compute, to calculate. IC is made up of, IC जो आपका इंटीग्रेटेड सर्किट है वो किसके बने होते हैं? ट्रांजिस्टर के होते हैं, माइक्रो प्रोसेसर होते हैं, वैक्यूम ट्यूब्स होती है, बोथ वन एंड टू। देखिए जो आपकी आईसी होती है इंटीग्रेटेड सर्किट, वो होते हैं आपके, उसमें होते हैं ट्रांजिस्टर्स होते हैं, कैपेसिटर्स होते हैं, रजिस्टर्स होते हैं। तो यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर इसमें नहीं आना था, तो option one is the right answer. जो आपकी आईसी होती है वो आपकी सिलिकॉन मेटल की बनी होती है, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। Speed of first generation computer was in, जो आपके फर्स्ट जनरेशन computer थे उनकी स्पीड कितनी थी? वैसे उनकी स्पीड काफ़ी कम थी, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है ऑप्शन टू मिली सेकेंड। देखिए मिली सेकेंड कितना होता है, ten raised to minus three second. तो जब आपका फर्स्ट जनरेशन में थी मिली सेकेंड, फिर आपके पास आती है माइक्रो, तो आपके पास माइक्रो कितनी होगी, ten raised to minus six second. Second generation की अगर हम बात करते हैं, अगर आप बात करते हैं थर्ड जनरेशन की, तो फिर आप ऐड कर दीजिए ten raised to minus nine second, इसे कहते हैं हम नैनो सेकेंड्स। तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। Time sharing became possible in which generation of computers. तो जो आपका टाइम शेयरिंग था ये आपका सेकंड जनरेशन ऑफ computer में आपका पॉसिबल हुआ था। इसमें होता क्या था, मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा हिंट बता रहा हूँ कि जो आपके मल्टी यूजर्स होते थे वो एक ही टाइम पे computer सिस्टम के साथ कनेक्ट कर सकते थे, इंटरेक्ट कर सकते थे। वही आपका टाइम शेयरिंग का कॉन्सेप्ट था जो आज भी हम यूज़ करते हैं। जैसे आपकी यूनिक्स वगैरह हो गए, तो वहाँ पर इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा समझ सकते हैं। Computer can't perform input output thinking processing storage. देखिए बाकी सब कुछ कर सकता है बट computer खुद से थिंक नहीं कर सकता है, अभी इसका ज़ीरो आई क्यू होता है। तो option three is the right answer. But देखिए जिस तरीके से आपकी एडवांसमेंट हो रही है, आपकी ए आई आ रहा है, उस तरीके से इन फ्यूचर शायद ही अपनी थिंकिंग पे ही चल सकते हैं, जो बहुत ही डेंजरस हो सकता है। जैसे आपने रोबोट मूवी देखी हुई तो उसमें आई थिंक चिट्टी जो था वो जो क्लोन किया था वो खुद से ही सोचने लग जाता था, उसमें इमोशंस आ जाते थे, क्योंकि अभी कंप्यूटर्स में कोई इमोशंस नहीं होते हैं, तो इस तरीके से वो एज अ ह्यूमन बिहेवियर ही अडेप्ट कर लेता था। Computer system consist internal devices, peripheral devices, software या ऑल ऑफ दिस। तो देखिए computer में आपके सारे आते हैं, इंटरनल, पेरिफेरल और सॉफ्टवेयर भी। तो option four is your right answer. Which of the following is known as the father of computer? Father of computer आप सभी जानते हैं कि चार्ल्स बैबेज को ही हम फादर ऑफ computer जानते हैं। बट अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि who is the father of modern computer, तो आप करेंगे Alan M Turing. Option four will be the right answer. Then Dennis Ritchie, Dennis Ritchie ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है, तो डेनिस रिची आपके इन्वेंटर है, फाउंडर है लैंग्वेज सी के, तो आप ये भी ज़रूर याद रखें क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट है आपका which of the following is known as the father of modern computer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया है, तो मॉडर्न computer के आप जानते हैं कौन है, ये आपके एलान तुरिंग। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि who is the inventor of world wide web, तो आपने देखिए कई बार हमें कन्फ्यूजन हो जाता है कि वर्ल्ड वाइड वेब के और ईमेल के कौन आपके इन्वेंटर हैं। तो वर्ल्ड वाइड के आपने याद रखना है टिम बर्नर ली, ठीक है। देखिए यहाँ पर भी डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, यहाँ पर भी तीन बार आता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए तीन है टिम बर्नर ली, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। अगर आप ईमेल की बात करते हैं, ये है आपके रे टॉमलिंसन, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, तो आप इसे भी ज़रूर ध्यान में रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका your first generation computer use dash languages. देखिए फर्स्ट जनरेशन computer में तो अभी जस्ट विकास स्टार्ट ही हुआ था, प्रोग्रेस स्टार्ट ही हुई थी, तो वहाँ पर ही असेंबली या हाई लेवल लैंग्वेज का कोई कंसेप्ट नहीं था। तो अभी computer सिर्फ अपने मशीन जो लैंग्वेज थी zero and one binary digits थे उनको ही समझते थे, मशीन कोड्स ही से समझ आते थे। तो फर्स्ट आपका राइट आंसर होगा। Which of the following refers to the fastest, biggest and the most expensive computer. तो आपके जो सबसे महंगे, फास्ट और सबसे बड़े कंप्यूटर्स कौन होते हैं, तो ये होते हैं आपके सुपर computer. सुपर computer आपके बहुत ही फास्ट होते हैं। और देखिए हमारे जो आई थिंक मुझे शायद प्रत्युष जो आपका सुपर computer था आ, उसकी कॉस्ट ही कम से कम 480 करोड़ थी, 480 करोड़ का वो बना था। तो अगर आप बात करते हैं अभी सुपर कंप्यूटर्स के बारे में, तो अभी जो हमारा आ, परम परम जो हमारा computer है, अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो परम सिद्धि, परम सिद्धि एआई, ये आपका इंडिया का ऑन द करंट टाइम सबसे फास्टेस्ट computer है, सुपर computer. और अगर आप बात करते हैं रैंकिंग की, अगर आप टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स की बात करें तो इसमें इसका जो रैंक है वो है आपका 63। तो देखिए 63 नंबर पर आपका इंडिया का सुपर computer है। अगर आप बात करते हैं कि वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट सुपर computer किसका है, कौन सी कंट्री का है, तो यह है आपका जापान का और computer का नाम है फुकुगो। तो देखिए इन चीज़ों को आप ऐसे जनरली याद रख सकते हैं, पूछने वाला कुछ भी पूछ सकता है, तो आपको एक आइडिया ज़रूर होना चाहिए। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं पीडीए, पीडीए के देखिए आपसे फुल फॉर्म पूछी जा सकती है कि ये क्या होता है। इसका होता है आपका पर्सनल डिजिटल और ये होता है आपका असिस्टेंट। तो आप ये ज़रूर याद रखें। Computer size was very large in obviously आपका फर्स्ट जनरेशन में ही, क्योंकि जनरेशन क्या है आपकी जो है एक एडवांसमेंट है, स्टेप्स है कि आपने कैसे इम्प्रूव किया कि पहले साइज़ बड़ा था, स्पीड कम थी, तो वो नेक्स्ट जनरेशन में साइज़ कम हो गया, स्पीड और फास्ट हो गई, तो इस तरीके से ये आपकी जनरेशन एक बनी है। First generation computer were based on, first generation computer से आपके आ, किस पर बेस्ड थे, क्या वो टेक्नोलॉजी यूज़ करते थे, तो फर्स्ट जनरेशन computer आपके वैक्यूम ट्यूब्स को यूज़ करते थे। फिर उसके बाद आपके जो हैं वो कंडक्टर्स यूज़ हुए, फिर उसके बाद आपके हैं वो आईसीज आई हैं, ठीक है। तो फर्स्ट जनरेशन computer में आपने वैक्यूम ट्यूब्स की है, फिर आपका देखिए ट्रांजिस्टर भी आपके सेमीकंडक्टर से ही होते हैं, तो सेकंड में आपने ट्रांजिस्टर्स कर लिए, फिर नेक्स्ट में आपके आ गए हैं इंटीग्रेटेड सर्किट्स थर्ड जनरेशन में। फिर फोर्थ जनरेशन में आपने L S I large scale integration या फिर, फिर नेक्स्ट टू फिर वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, फिर तो आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसे हम ए आई कहते हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, बट मैं आपको एक थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूँ कि किस तरीके से आगे क्वेश्चंस होंगे। The earliest calculating device is, सबसे पहले जो आपका कैलकुलेटिंग, ये नहीं कि फास्ट स्लो कुछ भी, बट जो सिर्फ कैलकुलेशन के लिए यूज़ होते थे वो थे आपके abacus. Which language is directly understood by the computer without translation program. तो देखिए मैंने आपसे पहले भी कहा कि जो computer है वो जनरली सबसे अच्छे से जो समझता है वो है आपकी मशीन लैंग्वेज को, उसे कुछ भी हमें ट्रांसलेट नहीं करवाना होता है, तो आपका जो राइट आंसर होगा five machine language.
Computer build before the first generation computer was, जब आपकी देखिए फर्स्ट जनरेशन computer नहीं हुई है, स्टार्ट नहीं हुई है, जो आपके 1940 के अराउंड होती है, तो उससे पहले भी तो कुछ हुआ होगा, कुछ एडवांसमेंट स्टार्ट हुई होगी। तो कंप्यूटर्स जो थे उस टाइम वो आपके थे इलेक्ट्रोमैकेनिकल, मतलब जो आपके इलेक्ट्रिकल भी थे मैकेनिकल भी थे, ठीक है, तो उन्हें हम इलेक्ट्रोमैकेनिकल्स कहते हैं। Abacus can perform addition, subtraction, multiplication both 1 and 2। देखिए जो आपकी एबिकस था वो आपकी एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन ही यूज़ कर सकता था कैलकुलेशन के लिए, मल्टीप्लिकेशन उसे नहीं आती थी। तो option fourth is the right answer. Pascaline is also known as, जो आपकी पास्कलाइन है उसे हम किसे, किस नाम से जानते हैं, तो यह है आपका एडिंग मशीन, ठीक है, तो ये आपका एडिंग मशीन को ही हम पास्कलाइन भी कहते थे। आइए देखते हैं हमारे next questions. Who developed integrated chip, या जिसे हम आईसी भी कहते हैं, तो आ, ये की थी जे एस किल्बाई। आप ऐसे नाम याद रख सकते हैं। The speed of third generation computer, देखिए मैंने आपसे अभी डिस्कस किया था, तो speed of third generation computer की अगर हम बात करते हैं तो ये है आपकी नैनो सेकेंड, मिली सेकेंड आपकी फर्स्ट जनरेशन है, माइक्रो सेकेंड आपकी सेकेंड जनरेशन है, थर्ड आपकी नैनो, फोर्थ आपकी पिको सेकेंड हो सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। Artificial intelligence is an example of कौन सी जनरेशन का है, तो आजकल जो हमारी जनरेशन चल रही है फिफ्थ जनरेशन, वहाँ पर आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब जिस तरीके से हम ह्यूमन भी सोच रहा है, ठीक है, उस तरीके से कहीं ना कहीं computer भी काम करते हैं, उनमें थोड़ी सी अपनी जो इंटेलिजेंस है वो डेवलप हो चुकी है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर्स बहुत ही एडवांस computer. नेक्स्ट question है आपका first computer of India is, जो आपका computer मैन्युफैक्चर हुआ था इंडिया में ही, तो वो है आपका सिद्धार्थ। बाकी आपकी परम तो आपका सुपर computer है। चूज़ ऑड वन आउट, तो यहाँ पर आपके पास चार कंप्यूटर्स हैं, micro, mini, super and digital computer. तो देखिए यहाँ पर जो आपका मेन डिफरेंस है माइक्रो, मिनी एंड सुपर, ये आपके बेस्ड है आपके साइज़ पर, ठीक है। तो और बात करते हैं डिजिटल computer, तो ये बेस्ड ऑन वर्किंग, जैसे टू टाइप्स ऑफ वर्किंग है आपके पास, एनालॉग है और आपके पास है डिजिटल computer. तो यहाँ पर जो सबसे डिफरेंट है वो आपका है digital computer. Choose the correct meaning expressing the term PCS. PCS मतलब पर्सनल कंप्यूटिंग या computers. Uh, personal computers widely available to individual workers with which they can access information from layer systems and increase their personal productivity. Option 2 is the correct answer.
Which of the following is the smallest and the fastest computer initiating imitating brain working? तो देखिए ये है आपके कौन है, ये है आपके क्वांटम computer. सुपर computer नहीं होगा बिकॉज सुपर computer फास्टेस्ट तो हैं बट वो स्मॉलेस्ट नहीं है, वो बिगेस्ट है। बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर्स होते हैं, जैसे आपकी वेदर फोरकास्टिंग होती है, ठीक है, इन फिनोमिनास के लिए ये बहुत ज़्यादा आपको कैलकुलेशन करना होता है, सिमुलेशन करना होता है, तो आपके वो बड़े कंप्यूटर्स होते हैं और सुपर कंप्यूटर्स होते हैं। Benefits of computers are very vast and can store huge amount of data, provide accurate output either input is correct or not, think about the processing. देखिए सब गलत है यहाँ पर, यहाँ पर जो right answer very fast can store huge amount of data, ये सही है। Provide accurate output either input is correct or not, देखिए ऐसा नहीं होता है, जब आपकी इनपुट ही सही नहीं है तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपकी आउटपुट सही होगी, ठीक है। तो यहाँ से none of these all of above ये तो गलत है, तो आंसर आपका ऑप्शन फर्स्ट है। Name the first general purpose electronic computer. तो आपका सबसे पहले जो जनरल पर्पस इलेक्ट्रॉनिक computer था वो कौन सा था, वो था आपका यूनिवैक, ठीक है, ये आपका, और इसे हम क्या कहते हैं, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer, ठीक है। तो आप ये याद, याद रख सकते हैं, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer. और कई बार आपसे आईबीएम की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, तो आईबीएम की जो फुल फॉर्म है ये आप याद रखिएगा, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स, तो आप ये भी ज़रूर याद रखें। The chip used in computer is made up of silicon, ठीक है, सिलिका मत कीजिएगा, silicon. A desktop computer is also known as, जो डेस्कटॉप कंप्यूटर्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, वो है आपके हैं थर्टी वन का जो है आपका राइट आंसर वो है पीसी। पीसी को ही हम डेस्कटॉप भी कहते हैं। A personal computer is design to meet the computing needs of an, जो आपके पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं, देखिए पर्सनल का मतलब आपके जो प्राइवेट या अपने लिए हैं, तो किसकी डिमांड्स को मीट करते हैं, वो मीट करते हैं आपके इंडिविजुअल्स की, मतलब अलग-अलग आदमी की, या आप पर्सनली बात करें। Dash is a large and expensive computer capable of performing scientific and business applications. तो यहाँ पर आप सभी जानते हैं कि जो आपके सुपर कंप्यूटर्स होते हैं वही आपके लार्ज एंड एक्सपेंसिव भी होते हैं, सुपर फास्टेस्ट होते हैं, साइंटिफिक एंड बिजनेस एप्लीकेशंस के लिए आप उन्हें यूज़ करते हैं। The first computer language developed by was, the first computer language जो हमने डेवलप की थी वो थी आपकी फोर्ट्रेन, तो आप ये ज़रूर याद रखिएगा।
नेक्स्ट है आपका a hybrid computer is one of having the combined properties of, जो हाइब्रिड computer होता है उसमें किसकी विशेषताएँ होती हैं, किस तरीके से मिलकर बना होता है, तो आपकी उसमें विशेषताएँ होती है एनालॉग एंड डिजिटल computer की। तो option three is the right answer. Which of the following is a hand held operating system? Hand held operating system किस में आता है आपके? ये है आपके पीडीए, मतलब कि आपके पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट जो डिवाइसेस होते हैं उसमें आपके ऑपरेटिंग डिवाइसेस होते हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि जो पीडीए डिवाइसेस कौन-कौन से होते हैं। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, अब आपकी तरफ से भी इक्वली पार्टिसिपेशन ज़रूरी है। देखते हैं आपने कितने अच्छे से प्रिपेयर किया है। Analytical engine is developed by, तो जो आपका एनालिटिकल इंजन है वो किसने डेवलप किया था? तो ये किया है आपका, तो ये है आपके Charles Babbage. Computer also known as the server computer is, ये कौन से computer होते हैं आपके पास? ये थे आपके पास मिनी computer. देखिए जो मिनी computer से उन्हें बनाया गया था कि एज अ सर्वर वो वर्कर्स के जैसे आपके computer एडेड डिज़ाइंस होते हैं या ड्राइंग्स होती हैं उनके लिए उन्हें बनाया गया था, बट अब वो ऐसा पर्पस सॉल्व नहीं करते हैं। तो आप ये याद रख सकते हैं जो आपके मिनी कंप्यूटर्स हैं उन्हें हम सर्वर कंप्यूटर्स भी कहते हैं। The user generally applies dash to access main frame और सुपर computer. आप कैसे एक्सेस करते हैं मेन फ्रेम और सुपर computer को? Through terminals. Micro computers hardware consist of three basic categories of physical equipments. जो आपके माइक्रो कंप्यूटर्स होते हैं उसके हार्डवेयर में आपकी कौन-कौन से थ्री बेसिक फिजिकल इक्विपमेंट्स की कैटेगरीज होती हैं। तो वहाँ पर आता है आपके पास system unit, input output and memory. Option two is the right answer. Tablet PC is a type of, जो आपके पास टैबलेट्स हो गए या पीसी हो गया वो किस तरह के कंप्यूटर्स होते हैं? वो होते हैं आपके पास माइक्रो कंप्यूटर्स। देखिए माइक्रो से आपको पता कि माइक्रो बहुत छोटे होते हैं, तो आपके माइक्रो कंप्यूटर्स वगैरह हैं टैबलेट्स, ठीक है। तो ये आते हैं आपके माइक्रो कंप्यूटर्स में। नेक्स्ट आपका which of the following the fastest type of computer. ये आप सभी को पता है कि फास्टेस्ट कौन से होते हैं, ये होते हैं हमारे पास सुपर कंप्यूटर्स। नेक्स्ट है आपके पास analogue computer works on the supply of, जो आपके एनालॉग कंप्यूटर्स होते हैं वो किसकी सप्लाई पे काम करते हैं, वो होते हैं आपके कॉन्टिन्यूस जो आपकी इलेक्ट्रिकल पल्सेस होती हैं उसके वो आधार पर काम करते हैं। लैपटॉप्स आर, लैपटॉप्स क्या है, पोर्टेबल है, लाइट वेट है and fit into the brief cases.
The first computer which provide storage is, कौन सा computer था जो आपको स्टोरेज की फैसिलिटी भी देता था? तो ये था आपका EDSAC, E D S A C. The typical modern computer uses L S I chips, vacuum valves. तो देखिए आज का जो मॉडर्न computer है उसमें आपकी वैक्यूम ट्यूब्स तो यूज़ नहीं होती है, वॉल्व्स भी नहीं होते हैं, तो आपकी है एल एस आई, इसका होता है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन चिप्स। और भी आगे फर्दर, अ, मॉडर्न एडवांसमेंट हो चुकी है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, तो आप option is the right answer. The period of the second generation computer was, तो पीरियड कौन सा था सेकंड जनरेशन का? तो ये था आपका 1956 से 63। देखिए मैंने काफ़ी किताबों में रीड किया है तो वहाँ पर समवट थोड़ा आगे पीछे हो जाता है कि हाँ इतना गैप नहीं होता है, बट कोई एक साल पीछे बता रहा है, कोई दो साल पीछे बता रहा है। देखिए अगर फर्स्ट जनरेशन computer की बात करते हैं तो 1940 से स्टार्ट होती, कुछ बुक्स में उसे 1942 से भी स्टार्ट किया गया है, तो थोड़ा आगे पीछे हो सकता है बट इतना भी डिफरेंस नहीं होगा। E N I C was the dash, तो ये क्या था आपके पास? ये था आपके पास इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer. तो E N I A C का जो, अ, फुल फॉर्म है आपको मुझे वो कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। Palm top computer is also known as, जो पाम टॉप्स होते हैं कंप्यूटर्स उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं हैंड हेल्ड, हैंड हेल्ड computer, जैसे आपके मोबाइल हो सकता है, ठीक है, ये भी आपका एक तरीके से computer ही है, ये भी कैलकुलेशन ही कर रहा है एक तरीके से, तो ये आप याद रख सकते हैं। आपके कैलकुलेटर्स भी याद हो गए। Is not a micro computer, इनमें से कौन सा एक माइक्रो computer नहीं है? जो आपके मेन फ्रेम कंप्यूटर्स होते हैं वो आपके माइक्रो कंप्यूटर्स नहीं होते हैं। General purpose computer are use for, ठीक है, तो जनरल पर्पस कंप्यूटर्स होते हैं वो आपके किसके लिए यूज़ होते हैं? वो आपके लिए सभी के लिए यूज़ होते हैं, creating small database, perform calculation and accounting, इन सभी में ये यूज़ होते हैं। Which is not the example of special purpose computer. Word processor आपको पता है ये स्पेशल पर्पस computer नहीं है, आपके पास एक सॉफ्टवेयर है, ये आपके पास एक प्रोग्राम है। Dash is not a e commerce application, तो इनमें से कौन सी एक ई कॉमर्स एप्लीकेशन नहीं है? Evaluating an employee. Computers basic architecture was developed by, तो किसने डेवलप किया था? ये किया था आपने जॉन वॉन न्यूमैन। ये पूछा गया है क्वेश्चन, आप ये जरूर याद रखें। In production of IC chip, ये आपको पता है, ये हम स्किप कर रहे हैं कि सिलिकॉन होता। First super computer developed in India is कौन सा है? जो फर्स्ट सुपर computer है हमारे पास वो है आपका परम।
Computer that are portable and convenient for user who travel, ठीक है, कौन से होते हैं, वो होता है आपके पास माइक्रो, सॉरी जो लैपटॉप्स होते हैं यहाँ पे, वही माइक्रो कंप्यूटर्स में ही आते हैं वो, तो ये आप याद रख सकते हैं। Which was the first electronic computer constructed at the Murray School of Engineering, ठीक है, तो पहला कौन सा इलेक्ट्रॉनिक computer था, तो ये था आपके पास एडवैक, ठीक है। तो अगर हम इसकी फुल फॉर्म की बात करते हैं, electronic discrete variable automatic computer, इसे electronic discrete D I S C R E T discrete variable automatic computer, इस तरीके की आपसे पूछ सकते हैं, फुल फॉर्म्स आपसे पूछी जा सकती हैं, तो आप इसे प्लीज़ प्लीज़ याद रखें। Which are the generally costly, ये आपको पता है कौन से बहुत महंगे होते हैं, जो आपके मेन फ्रेम कंप्यूटर्स होते हैं वो आपके बहुत महंगे होते हैं। Desktop and personal computer are known as, जो आपके कौन से होते हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें कहते हैं हम माइक्रो कंप्यूटर्स। डेस्कटॉप कंप्यूटर्स हो गए आपके, टैबलेट्स हो गए, लैपटॉप्स हो गए, आपके सारे माइक्रो कंप्यूटर्स में ही आते हैं।
नेक्स्ट जो हम स्टार्ट करेंगे वो है आपका computer आर्किटेक्चर। तो उससे पहले अगर हम स्टार्ट करें, थोड़ा सा हम computer जनरेशन्स के बारे में बात कर लेते हैं, तो because इसके बारे में खुलकर बात नहीं हुई है और वैसे मैं इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में भी कुछ शेयर करना चाहता हूँ। जैसे आपको पता था कि जो एबिकस थे, ठीक है, ये नाइनटीन सेंचुरी में आए थे, कैलकुलेटिंग डिवाइस थी, इनका मेनली काम था एडिशन सब्सट्रैक्शन। एबिकस को ही आप कहते हैं सोरोबान, ठीक है, या सोरोबन, जो भी आप कहना चाहें, इतना सा आप याद रखिए। फिर आते हैं नेपियर बोन्स, नेपियर बोन्स, तो इन्होंने भी एक ऐसा सिमिलर सा ही डिवाइस बनाया, बट ये थोड़ा फास्ट था कैलकुलेशंस के लिए। <coughs> और देखिए इन्हें एक क्रेडिट, इन्होंने लॉग जो आपके होते हैं उसका इन्वेंशन भी इन्होंने किया है, तो आप ये याद रख सकते हैं। फिर आते हैं पास्कल कैलकुलेटर, इन्होंने इसमें भी आपका एडिशन सब्सट्रैक्शन ही होता था, जैसे आपकी ओडोमीटर होता है, आपके जो बाइक्स वगैरह होते हैं, ठीक है, तो इस तरीके का इन्होंने भी कैलकुलेटर बनाया। फिर आपके जो है जोसेफ जैकार्ड, जोसेफ जैकार्ड जैकार्ड जो भी आप कहना चाहें, नाइनटीन सेंचुरी में इन्होंने एक, एक कंसेप्ट दिया कि हम एक स्टोर्ड प्रोग्राम लिखेंगे जो हम जिसमें यूज़ करेंगे हम पंच्ड कार्ड्स। तो आपसे क्वेश्चन पहले पूछा गया है कि पंच्ड कार्ड का कंसेप्ट किसने दिया है, ये दिया है जोसेफ जैकार्ड ने, ठीक है। स्टोर्ड प्रोग्राम का कंसेप्ट किसने दिया है, जोसेफ जैकार्ड ने दिया है। और ठीक है, इन्होंने ये था कि जो आपकी ऑटोमेटिक कंट्रोल्स हैं मैन्युफैक्चरिंग में, जो पैटर्न क्लोथिंग की जो मैन्युफैक्चरिंग थी उसमें ये स्टोर्ड प्रोग्राम को इन्होंने यूज़ किया था। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। फिर जैसे हमने फर्स्ट जनरेशन की अगर हम बात करते हैं, जो आपकी फर्स्ट जनरेशन computer थी वहाँ पे आपकी वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ होती थी, जैसे बहुत बड़ी बड़ी ट्यूब्स होती थी, जैसे लाइट की ट्यूब्स होती उसी टाइप की ही वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ होती थी। तो उस टाइम आपके पास इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं थी, स्पीड बहुत कम थी। जैसे हमने बात करी थी milli seconds, ten power minus three second ये आपकी कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड थी। और अगर आप बात करते हैं उस टाइम की जो कंप्यूटर्स थे, जैसे आपका ई एन आई सी, एडवैक था, यूनिवैक था, इनके बारे में हम बात कर चुके हैं। आई बी एम का सेवन ज़ीरो वन था या आई बी एम सिक्स फिफ्टी था। तो ये थे आपके कुछ उस टाइम के कंप्यूटर्स। और मैग्नेटिक टेप्स वगैरह भी उसी टाइम हुई थी। तो ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था? बैच प्रोसेसिंग, आप याद रखिएगा। फर्स्ट जनरेशन में आपका था बैच प्रोसेसिंग। लैंग्वेज कौन सी थी? मशीन कोड्स, ठीक है। ये जनरली आपके रिकॉर्ड कीपिंग वगैरह के लिए यूज़ होते थे आपके फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर, जो आपके अराउंड 1940 के आसपास ही ये इवॉल्व होना स्टार्ट हुए थे। फिर आते हैं अगर हम सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में, तो सेकंड जनरेशन कंप्यूटर्स में आपके ट्रांजिस्टर आए, ठीक है। ये सेमीकंडक्टर्स होते थे। स्पीड आपकी अब माइक्रो में चली गई, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ गई, ten minus six second. Processing time आपका कम हो रहा है। इसमें आपका एक वीडियो यानी कि जिसे हम विजुअल डिस्प्ले यूनिट होती है उसका एक इंट्रोडक्शन हुआ। और ऑपरेटिंग सिस्टम कौन कौन से, जैसे हमने बात करी टाइम शेयरिंग और रियल टाइम प्रोसेसिंग, ये चीज़ें यहाँ पर आई। और लैंग्वेजेस की अगर हम बात करते हैं तो कौन कौन सी आई? असेंबली लैंग्वेज जो आपकी सेकंड जनरेशन में, ऐसा भी पूछा जा सकता है कि असेंबली लैंग्वेज कब इंट्रोड्यूस हुई थी, कौन सी जनरेशन में, और हाई लेवल लैंग्वेजेस ये आपकी यहाँ से इंट्रोड्यूस हुई थी। बात करते हैं थर्ड जनरेशन की। थर्ड जनरेशन में आपकी इंटीग्रेटेड सर्किट आई, जिसमें आपके ट्रांजिस्टर्स होते हैं, रजिस्टर्स होते थे और कैपेसिटर एक ही जगह पर उन्होंने कंबाइन कर दिए। और इसकी जो आईसी की खोज किसने की थी, आप पढ़ चुके हैं, जैक किल्बाय ने। स्पीड अब नैनो सेकेंड्स में चली गई। और आपके इनपुट डिवाइसेस आ गए, जैसे आपके ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर या magnetic ink character, magnetic character reader जिसे हम ओ सी आर और एम सी आर कहते हैं, वो भी आपके यहाँ पर थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स में आ चुके हैं। और अगर आप बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की, टाइम शेयरिंग है, मल्टी प्रोग्रामिंग या जिसे हम मल्टी प्रोग्रामिंग कहते हैं। और अगर आप बात करते हैं लैंग्वेजेस की, तो हाई लेवल आपकी जो हाई लेवल लैंग्वेजेस थी, जैसे आपकी फोरट्रेन होगी, कोबोल होगी, बेसिक, ये अब आपकी थर्ड जनरेशन में आ चुकी थी। और इसका जो यूज़ होता था मार्केट फोरकास्टिंग, इन चीज़ों में आपका यूज़ होता था, आप ये चीज़ें जानते भी होंगे। फोर्थ जनरेशन में आपके आगे फिर मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर्स, जिन्हें हम मॉस भी कहते हैं, फोर्थ जनरेशन में। और इसमें ही आपका कंसेप्ट आया लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, जिसे ये भी पूछा गया है क्वेश्चन, लार्ज स्केल इंटीग्रेशन या वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। मतलब आपका जो इंटायर सर्किटरी थी वो आपकी एक सिंगल चिप में ही आप यूज़ कर रहे थे। जैसे आपके माइक्रो प्रोसेसर्स आए इंटेल के, तो 1971 ऑनवर्ड्स वो आने स्टार्ट हुए, फोर बिट, इस तरीके से ये उस टाइम का सिस्टम था। स्पीड अब आपकी पीको सेकंड्स में चली गई थी, ten to minus twelve seconds में आपकी वीडियो आ चुका था। O C R, M I M I C R यानी कि मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर, लेज़र प्रिंटर वगैरह आपके आ चुके थे। अब आपके पास सेकेंडरी स्टोरेज भी आ चुकी थी, जैसे आपके पास फ्लॉपी है, हार्ड डिस्क है, लैंग्वेजेस तो आपको पता ही है कि high level languages third generation में आ चुकी थी, तो फोर्थ में उसका एडवांसमेंट हो रहा था, डेटाबेस वगैरह आ चुके थे, मैथमेटिकल मॉडलिंग या सिमुलेशन में हम इसे यूज़ करते थे। फिफ्थ जनरेशन में आपको पता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, बाकी तो अब यहाँ पर सब कुछ ही आ चुका है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। और बात करते हैं अगर हम आपके computer आर्किटेक्चर के बारे में, तो computer आर्किटेक्चर कुछ नहीं है कि आपके computer में वेरियस डिवाइसेस होते हैं, एक सिस्टम बना है, तो वो उसमें क्या क्या है, जैसे आपके इनपुट डिवाइसेस है, आउटपुट डिवाइसेस है, मेमोरी है, इस तरीके के ही सिस्टम से आपका एक computer बन रहा है, उसे हम क्या कहते हैं, computer आर्किटेक्चर। ठीक है, जैसे बिल्डिंग को कौन, you know, उसका नक्शा कौन बनाता है, आर्किटेक्चर ही बनाता है, उस तरीके से ये भी कैसे कैसे ये बने हैं, तो वही आपका सिमिलर ही यहाँ पर कॉन्सेप्ट है, ज़्यादा कुछ यहाँ पर डिफरेंट नहीं है।
Which is not an integral part of computer, तो इंटीग्रल पार्ट कौन सा नहीं है, यूपीएस। यूपीएस क्या है आपका, अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, और as a battery backup use होता था जब आपकी वोल्टेज या पावर में फ्लक्चुएशन होती थी तो आपको ये यूनिफॉर्म पावर सप्लाई देता था। नेक्स्ट है आपका on the motherboard the connections points for chips are referred to as. Motherboard में जो आपके कनेक्शन पॉइंट्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें कहते हैं हम सॉकेट्स। देखिए आपका जो मदरबोर्ड होता है वही आपका मेन बोर्ड होता है, मेन सर्किटरी होती है आपकी computer सिस्टम में, और यही इंश्योर करता है कि आपकी जो अदर कंपोनेंट्स हैं जो इसे अटैच्ड हैं वो प्रॉपरली फंक्शन कर रहे हैं, वो प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। मेन बोर्ड, मदरबोर्ड को या मेन बोर्ड भी कहते हैं, लॉजिकल बोर्ड भी कहते हैं, सिस्टम बोर्ड भी कहते हैं और प्लेनर बोर्ड भी कहते हैं। तो इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आपको ये चारों नाम याद रखने होंगे। Internal memory in a CPU is nothing but, तो इंटरनल मेमोरी सीपीयू में क्या है, <coughs> it's a set of registers. Registers क्या होते हैं, देखिए स्पेशल पर्पज़ के लिए आपके यूज़ होते हैं, very high speed temporary memory units हम इसे कह सकते हैं। और इनका जो पर्पस होता है जिसके लिए यूज़ होता है कि करंटली जिस इंफॉर्मेशन ये आपको बताते हैं या कंटेन करते हैं उस इंफॉर्मेशन को जिस पर जो आपका सीपीयू है वो करंटली काम कर रहा है। तो रजिस्टर का यही काम होता है, बहुत ही हाई स्पीड के लिए high speed temporary memory units होती हैं, आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका micro processor can be used to make. Micro processor आपके कंप्यूटर्स में भी होते हैं, digital system, calculators, all of these. तो option fourth is right one. The load instruction is mostly used to designate a transfer from memory to a processor register known as. तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा आपका एक्युमुलेटर। देखिए एक्युमुलेटर क्या होता है, ये भी आपका एक रजिस्टर ही होता है सीपीयू में, जहाँ पर जो आपके अरिथमेटिक या आपके जो लॉजिकल रिजल्ट्स होते हैं उन्हें ये स्टोर करता है। तो आप इतना याद रख सकते हैं।
The word computer usually refer to the central processing unit plus computer के जो आपका सीपीयू के साथ और क्या आता है, सीपीयू के साथ आपका आता है इंटरनल मेमोरी। तो ये है आपका राइट आंसर ऑप्शन बी या option two. Which of the following is a part of central processing unit, कौन सा है? तो आपको पता है, अगर आपने आर्किटेक्चर देखा है उसमें आपका इनपुट होता है, फिर आपका वहाँ पर मेमोरी स्ट्रक्चर होता है, मेमोरी पार्ट आता है, और फिर आपका वहाँ से आपके आउटपुट डिवाइसेस जो हैं वो कनेक्ट होते हैं। मेमोरी में आपका सीपीयू में से आपके होते हैं, जैसे रैम हो गया, सीपीयू में आपका सॉरी ए एल ई होता है, arithmetic and logic unit, control unit होता है। तो इस तरीके से ये इसके पार्ट हैं। तो यहाँ पर जो एक सेंट्रल प्रोसेसिंग में जो आपका एक पार्ट है वो है आपका अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही कहते हैं हम ए एल यू। तो आप ये ज़रूर याद रखें। देखिए आपको ये पता भी होगा क्योंकि सारी बेसिक चीज़ें हैं, अगर जिन लोगों ने computer नहीं पढ़ा है तो थोड़ा-थोड़ा वो भी इसे ध्यान रख सकते हैं। सीपीयू में ही आपका देखिए कंट्रोल यूनिट आता है, आपका ए एल ई या अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट आता है, या रजिस्टर्स आते हैं, वही आपका मेमोरी यूनिट भी आती है। तो इस तरीके से बाकी आपकी इनपुट होती है, आउटपुट होती है, क्योंकि जो आपका अगर आप computer की अगर आप बात करते हैं तो आपके पास तीन ही मेन कंपोनेंट होते हैं। आपका इनपुट या आउटपुट यूनिट जिसे हम कहते हैं, आपके पास होती है एक सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और एक होता है आपके पास मेमोरी यूनिट। तो तीन आपके पास पार्ट होते हैं, और जो आपका सीपीयू होता है उसे ही हम ब्रेन ऑफ द computer भी कहते हैं। आप नेक्स्ट क्वेश्चंस में देखने को मिलेगा। Control unit of a digital computer is often called. देखिए कंट्रोल यूनिट को आप क्या कहते हैं? कंट्रोल यूनिट को आप कहते हैं nerve centre, because control unit ही बताता है कि एग्जीक्यूशंस कैसे होने हैं, कहाँ पर क्या प्रोसेस होना है। तो एक तरीके से हमारा brain, brain, sorry nerve centre है, ब्रेन तो आप सीपीयू को कहते हैं। सी इन सीपीयू डिनोट्स, तो यहाँ पर सी है आपका सेंट्रल, तो यहाँ पर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। देखिए यहाँ पर लिखा भी है the central processing unit CPU in a computer system contain. <coughs> तो मैंने आपको बताया कि जो आपका सीपीयू है वहाँ पर आपकी आती है कंट्रोल यूनिट, अरिथमेटिक यूनिट और रजिस्टर्स। तो यहाँ पर हम देखते हैं इसका जो राइट आंसर होना चाहिए, एक तो आपका कंट्रोल यूनिट होती है, अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट जिसे हम ए एल यू कहते हैं, और आपका आता है रजिस्टर्स। तो ये राइट आंसर है आपका। A group of bits that tells the computer to perform a specific operation is known as, जो एक स्पेसिफिक ऑपरेशंस को बताता है कि जो होने चाहिए उसे हम क्या कहते हैं, उस कोड को कहते हैं हम instruction code.
नेक्स्ट है आपका the communication line between a CPU and memory and peripherals is called a. जो कम्युनिकेशन लाइन होती है आपकी सीपीयू, मेमोरी और पेरिफेरल्स, उन उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम बस। अब देखिए पेरिफेरल्स क्या होते हैं, जिसे आप एक्सटर्नली लिंक करते हैं अपने computer सिस्टम के साथ। जैसे अगर हम जनरली बात करें, आपका माइक हो गया, माइक्रोफोन जिसे हम कहते हैं, या आपके स्पीकर्स हो गए, या आपके प्रिंटर्स हो गए, जो आप एक्सटर्नली कनेक्ट करते हैं, जैसे आप अपनी डेटा केबल लगाते हैं, माउस लगाते हैं, तो आपकी ये पेरिफेरल्स डिवाइसेस ही हैं, तो उसे कहते हैं हम बस। The first micro processor was, मैंने आपसे बात भी की थी कि इंटेल ही ने किया था, four zero zero four. Memory unit that communicates directly with the CPU, मैंने आपसे बात करी कि जो कौन सी मेमोरी है जो डायरेक्टली सीपीयू से कनेक्ट करती है, बहुत ही हाई स्पीड मेमोरी होती है, तो वो टेम्परेरी मेमोरी होती है, वो है आपका <coughs> sorry registers. Where does computer add और कंपेयर डेटा, ऐड और कंपेयर कहाँ करता है डेटा, तो ये करता है आपका सीपीयू चिप में। The control unit controls other units by generating, जो आपकी कंट्रोल यूनिट है वो डिफरेंट जो आपकी यूनिट्स है वो कैसे कंट्रोल करती है, कौन से सिग्नल्स देती है, वो देती है आपकी control signals. Pipeline strategy is called implement, तो ये है इसका जो राइट आंसर है इंस्ट्रक्शन प्रीफेच, प्रीफेच, तो option two is the right answer. When machine instructions are being executed by computer, the instruction phase followed by the execution phase is referred to as. जो आपका इंस्ट्रक्शन फेज के बाद जो एग्जीक्यूशन फेज आता है उस फेज को हम क्या कहते हैं, उस फेज को कहते हैं हम instruction cycle. CPU can directly understand which language, तो देखिए आपको पता है वो डायरेक्टली कौन सी लैंग्वेज को प्रेफर करेगा, वो करेगा आपके मशीन लैंग्वेज को। Which computer memory used for storing programs and data currently being processed by the CPU? तो कौन जो अभी डेटा पे प्रोसेसिंग चल रही है तो कौन सी मेमोरी से स्टोर करती है, वो होती है आपकी internal memory. Option two is the right answer. The most frequently used instruction of a computer program are likely to be fetched from cache memory. देखिए भी काफ़ी मेमोरी होती है। The main circuit board of the system unit is motherboard. जैसे हम इसके बारे में तो अभी बात कर ही चुके हैं। और following are the names of motherboard except, इनमें से कौन सा मदरबोर्ड का नाम नहीं, जैसे मैंने कहा था कि computer बोर्ड, बाकी system planar, main and logic board, these are the name of your motherboard.
The central processing unit is an example of, ये किसका एग्जाम्पल है? ये है आपका हार्डवेयर का। The data, the types of input include data, programs, commands, user response. तो ये आपका आता है ऑल ऑफ दीज, यहाँ पर राइट आंसर होगा। CPU stands for central processing unit, ये आप जानते हैं। The basic goal of computer process is to convert data into, देखिए डेटा को जब आप, डेटा तो आपका एक तरीके से रॉ फॉर्म होती है, आपने कुछ उसे डाला है, computer सिस्टम में फेड किया है, तो उससे आप क्या निकालते हैं? इंफॉर्मेशन, क्योंकि इंफॉर्मेशन ही तो आपके काम के लिए यूज़फुल होती है, फ़ायदेमंद होती है। जो आपके लिए यूज़फुल हो वो आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है। Arithmetic logic unit and control section have special purpose location called registers, ठीक है, हम बात कर चुके हैं। Selects, interprets and execute instruction in a CPU. कौन करता है ये, किसका काम है? ये काम है आपके कंट्रोल यूनिट्स का। CPU retrieves its data and instruction from, CPU कहाँ से रिट्रीव करता है इसका डेटा? आपकी जो है मेन मेमोरी से, सेकेंडरी मेमोरी से नहीं, ये आपका मेन मेमोरी से। The word data is derived from the data है आपका लैटिन वर्ड से। Is the raw facts, you know data is the raw facts from which information is derived. तो आपका option first is the correct one. Brain of the computer, as we already discussed, its central processing unit, that is CPU. The system unit is that container that housed electronic components, ठीक है, जहाँ पर आपके सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स जो है वो लगे होते हैं। Dash is the process of carrying out commands, ठीक है, कमांड्स को जब हम स्टार्ट करते हैं उसे क्या कहते हैं? वो होता है आपका एग्जीक्यूशन, यानी कि executing is the process of carrying out of commands. Fetching क्या होता है? जो फैचिंग होता है जब आप मेमोरी से जो इंस्ट्रक्शन लेते हैं उसे ही हम फैचिंग कहते हैं। The component is required to process data into information consists of integrated circuit, तो वो है आपका CPU. Pick the use for logical operation, logical operation का लेस देन इक्वल ये, ठीक है, ऑपरेटर्स जो भी हैं, ये आपका अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट में ही सारा काम होता है। तो ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। Dash is the responsible performing calculations, आपकी ए एल यू में ही होती है। CPU comprises of control unit, memory unit and arithmetic and logical unit, ये अब आपको याद ही हो चुका होगा। Which of the following memory chips is program during the manufacturing process? देखिए मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे आप कौन सी मेमोरी चिप्स को है वो प्रोग्राम करते हैं, होती है आपकी रीड ओनली मेमोरी, जिसे आप रोम कहते हैं। आप इसको एडिट नहीं कर सकते हैं, डिलीशन इंसर्शन कुछ नहीं होता है, जो उसमें फेड कर चुके हैं प्रोग्राम वही बार बार रीड होते हैं। तो option two is the right answer. Which is the following components is the most essential for computer system to work? तो कौन सी कंपोनेंट है देखिए, तो ये आपके CPU.
Dash device in any device that provides information we send to the UPU, uh, uh, sorry CPU. Input device is any device that provide information which is sent to the CPU. Which of the following controls the machine cycle? Machine cycle को कौन से यूनिट कंट्रोल करती है? Control unit. Which of the following executes the computer commands? तो कौन इसे एग्जीक्यूट करती है? आपकी arithmetic unit, logic unit and both one and two. तो ये सारी दोनों ही फॉलो करती है, कमांड्स को एग्जीक्यूट करती है। The machine cycle includes fetch, decode, execute and store. Fetch मैंने आपसे कहा कि मेन मेमोरी से इंस्ट्रक्शन लेती है, फिर इसको डिकोड करती है कि करना क्या है, फिर आपका एग्जीक्यूशन फेज स्टार्ट होता है जिसे कहते हैं हम एग्जीक्यूट साइकिल। फिर एग्जीक्यूशन के बाद जो भी रिजल्ट आता है उसे वो स्टोर कर लेती है। ये आपका एक मशीन साइकिल है। तो all of this L U stands for the arithmetic logic unit. तो ये थे आपके जो भी क्वेश्चन बनते थे। <coughs> अब हम नेक्स्ट हम जैसे computer आर्किटेक्चर के बारे में हम बात कर चुके हैं, तो हम नेक्स्ट पढ़ेंगे आपके जो इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस होते हैं उनके बारे में हम रीड करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस के बारे में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following produces high quality output. तो आपके पास टू टाइप्स के प्रिंटर्स होते हैं generally, impact and non impact printers. तो आपको बताना है इसमें से जो कौन सी हाई क्वालिटी इमेजेस आपका जो है वो प्रिंट करते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है option B two, non impact printers. तो देखिए अगर हम नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपके आते हैं लेज़र प्रिंटर्स, ठीक है, आपके आते हैं इंकजेट प्रिंटर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटर्स वगैरह या प्लॉटर्स वगैरह। <coughs> तो आपका जो लेज़र प्रिंटर होता है उसकी जो क्वालिटी होती है अबाउट 360 DPI। आपसे क्वेश्चन आगे आएगा कि DPI क्या होता है, ये होता है आपका डॉट्स पर इंच। ये आपकी प्रिंटिंग क्वालिटी को बताता है कि कितनी अच्छी है। जैसे आपका हम बात करते हैं, अगर आप अपना स्क्रीन की बात करते हैं, मोबाइल स्क्रीन की, तो कितना PPI यानी कि कितना उसका रेजोल्यूशन है, उस तरीके से ये आपका DPI भी होता है डॉट्स पर इंच, किस तरीके की वो क्वालिटी देता है। नेक्स्ट है आपका the pattern on of printed line on a most products are called. आपने देखा होगा जब भी आप किसी प्रोडक्ट को लेते हैं, हम मॉल में जाते हैं, तो वहाँ पर जो लाइंस लगी होती हैं किसी भी प्रोडक्ट्स पर, जो एक स्टिकर सा होता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम option two, sorry option four bar codes. In M I C R C stands for, M I C R आपको मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, ठीक है। तो यहाँ पर एम आई सी आर में क्या होता है, सी फॉर कैरेक्टर रीडर, ठीक है। तो यहाँ पे option fourth is the right answer, magnetic ink character reader. The OCR recognize the dash of the characters with the help of light source. जो आपका OCR होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, वो कैसे आइडेंटिफाई करता है कैरेक्टर्स को, तो वो जो कैसे करता है उसका जो राइट आंसर है ऑप्शन टू, जो शेप्स होती हैं उसमें उस हिसाब से वो उसे रीड करता है। Speed of line printer is limited by the speed of, जो आपके लाइन प्रिंटर्स होते हैं आप उसकी स्पीड को कैसे लिमिट कर सकते हैं, तो यह आप कर सकते हैं बाय द कार्ट्रिज यूज्ड। अगर हम बात करते हैं जो हमारे लाइन प्रिंटर्स हैं, तो लाइन प्रिंटर्स, अ, आप क्या आते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर्स में, जिसमें आप इम्पैक्ट्स में क्या होता है, जैसे हैमर टेक्निक होती है, इसमें जो आपका पिंस होती है डायरेक्टली स्ट्राइक करती हैं, आपका जो रिबन होता है या पेज होता है उसके साथ ये डायरेक्टली स्ट्राइक करती हैं। उसी के अंडर आप क्या आते हैं लाइन प्रिंटर हो गए, ड्रम प्रिंटर हो गए, चेन प्रिंटर हो गए, ठीक है, या इस तरीके के सारे प्रिंटर्स इसमें आते हैं। तो लाइन प्रिंटर्स की बात अगर हम करें तो ये एक वक्त में या सिंगल टाइम में ये एक ही लाइन को प्रिंट करते हैं, बट फास्ट होते हैं, अराउंड ये लिख सकते हैं 300 से 3000 लाइंस पर मिनट ये प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप लाइन प्रिंटर की बात करें तो हमारे पास आते हैं ड्रम प्रिंटर और चेन प्रिंटर, तो इतना आप याद रख लीजिए। Bar code reader is example of, bar code reader क्या है आपका, ये है आपका इनपुट डिवाइस, क्योंकि वो रीड कर रहा है तो यहाँ से आपका इनपुट डिवाइस होगा। What type of device is digital camera, digital camera क्या है, ये भी आपका इनपुट डिवाइस है। Which of the following groups consist of only input devices, तो इनपुट डिवाइसेस में क्या क्या आ सकता है यहाँ पर, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, स्कैनर हो गया, सारे आपके इनपुट डिवाइसेस हैं। The dash में आल्सो कॉल्ड द स्क्रीन और मॉनिटर, आप इसको स्क्रीन कह सकते हैं, ये हो सकती है आप डिस्प्ले को ही आप स्क्रीन भी कह सकते हैं और मॉनिटर भी कह सकते हैं। U S B refers to, U S B क्या है, ये है आपका एक पोर्ट टाइप। आपको मुझे बताना है कि यूएसबी की फुल फॉर्म क्या होती है। A joystick is primarily used for, joystick आपको पता है आप गेमिंग के लिए यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर आ गया है option two computer gaming. The laser printer belongs to which category, तो मैंने जैसे अभी आपसे बात करी कि जो लेज़र प्रिंटर है वो किससे बिलोंग करते हैं, ये एक तो आते हैं आपकी ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स में, और इसका जो हमारा राइट आंसर है प्रिंट पेजेस के उसमें आते हैं ये, तो page printer.
What type of devices are computer speakers और हेडफोन्स? आपको पता है computer स्पीकर्स और हेडफोन्स क्या हैं? ये है आपके आउटपुट, सॉरी आउटपुट डिवाइसेस। यहाँ पे ऑप्शन फाइव होगा, इनपुट आउटपुट नहीं। The O C R is use for the preparation of, आपको मैंने बताया ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, ये electricity bills, insurance premium, telephone bills सभी में यूज़ होता है, तो ऑप्शन फोर आपका राइट आंसर होगा। What type of device is a computer printer? Computer printer आपके पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं और ये आपके आउटपुट डिवाइसेस होते हैं, तो आपको पता ही है। Dot matrix is a type of, अब आपको बताना जो बड़ा फेमस है आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, तो ये आपका क्या है? तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है, ये तो खुद ही प्रिंटर है। What are the unit use to count the speed of printer? ठीक है, आप किस तरीके से स्पीड को कंप्यूट करते हो, तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है पेजेस पर मिनट। देखिए आपका अगर आप प्रिंटर की स्पीड को मेज़र करना चाहते हैं तो ये आता है आपका P P M, pages per minute. और भी आपकी यूनिट्स होती हैं, जैसे आप बात करते हैं C P S, C P S में होगा हमारे पास C P S character per second, character per second, ये भी आपकी स्पीड को ही मेजर करता है। L P M lines per minute, P P M मैंने बता दिया पेजेस पर मिनट। जो आपका डी पी आई है ये सिर्फ क्वालिटी को बताता है, आपकी प्रिंट की क्वालिटी को, इमेजेस की क्वालिटी को बताता है कि जो प्रिंट हुई है डॉट्स पर इंच, तो आप ये ज़रूर याद रखें। Which of this pointing and drop devices, pointing devices और ड्रॉप डिवाइसेस में आते हैं आपके कौन से, जैसा आपका हो गया ये माउस हो गया, ट्रैक बॉल हो गया, इस तरीके की जो जो डिवाइसेस हैं आपके पॉइंटिंग डिवाइसेस में यूज़ होते हैं। ये pointing devices include the following except, तो मैंने कहा कि माउस आपका पॉइंटिंग में आता है, ठीक है, आपका ट्रैक बॉल भी आपका पॉइंटिंग डिवाइसेस में आता है, पेन इनपुट भी, जॉयस्टिक भी, बट कीबोर्ड नहीं आता। कीबोर्ड से आप की कीज़ के थ्रू ही अपना जो डेटा एंटर करते हैं, बट माउस से आप देखिए स्क्रॉल कर सकते हैं, डायरेक्शन दे सकते हैं, तो इस तरीके से आपके ये पॉइंटिंग डिवाइसेस होते हैं। To move to the beginning of a line of text press dash key, अगर आप लाइन के बिगिनिंग में जाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, कौन सी की दबानी होगी, तो इसका अगर हम राइट आंसर देखें तो यह है आपकी होम, प्रेस होम की। A hard copy would prepared on, तो ये सारे जितने भी हैं हमारे इन पर आप हार्ड कॉपी प्रिपेयर कर सकते हैं। A parallel port is most often use by, जो पैरेलल पोर्ट्स होते हैं हम वो किस में यूज़ करते हैं, ये आपके होते हैं प्रिंटर्स में। Which of the following is not an output device, output device इनमें से कौन सा नहीं है, तो स्कैनर आपका इनपुट डिवाइस होता है, बाकी आपके <coughs> सारे ही
इनपुट डिवाइसेस हैं और सॉरी आउटपुट डिवाइसेस हैं। एलसीडी आपको पता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है, तो ये आप याद रख सकते हैं। और आपके पास होती है एलईडी, जिसे हम जो आजकल बड़ी फेमस हैं, यूज़ में आ रही हैं। लिक्विड या लाइट एमिटेड डायोड आपकी एलईडीज़ होती हैं। एक आपसे आती है, जैसे कई बार हम बातें कि टीएफटी, टीएफटी क्या होती है? थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, तो आप ये भी याद रखिए। और आपसे कई बार सीआरटी पूछ लिया जाता है, सीआरटी कैथोड रे ट्यूब, ये तो आप जानते ही हैं। External devices such as printer, keyboards and modems are known as, मैंने आपसे पहले भी बात करी है, जो आपके प्रिंटर्स होते हैं, कीबोर्ड्स या मॉडम जो आप एक्सटर्नली लिंक करते हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम से, इन्हें कहते हैं peripheral devices. The higher the resolution of a monitor the dash the large the pixel कैसे हैं, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका closer together the pixels. C R T is in shape, C R T कौन सी शेप में होती है? आपकी होती है रेक्टेंगुलर शेप में। Which key is used in combination with another key to perform a specific type, मतलब कौन सी आप कीज जो है वो कम्बिनेशन में यूज़ करते हैं, तो ये होती है आपकी कंट्रोल की। जैसे मैंने कह दिया कि कंट्रोल एस जो आपका डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए हम यूज़ करते हैं आपका वर्ड में। अगर मैं कह दूं कंट्रोल प्लस बी, यानी अगर आप किसी भी लेटर को या वर्ड को बोल्ड करना चाहते हैं तो इस तरीके से कम्बिनेशन के थ्रू आपकी यूज़ होती है। फंक्शन कीज़ तो आपकी खुद में ही ऐसे ही यूज़ हो जाती हैं, स्पेस बार भी। You can use the tab key to, तो टैब की इसीलिए यूज़ कर सकते हैं to indent a paragraph. Option two is the right answer. Impact printers are, तो अब आपसे एग्जाम्पल पूछे जा रहे हैं इम्पैक्ट, इम्पैक्ट प्रिंटर्स के, तो ये इसमें आते हैं आपके डॉट मैट्रिक्स और ड्रम प्रिंटर्स, तो ऑप्शन फोर आपका राइट आंसर है। In laser printer, printing is achieved by deflecting laser beam onto surface of a drum. तो कैसे आपकी लेज़र प्रिंटिंग में प्रिंटिंग होती है, तो इसका जो हमारा राइट आंसर है, जो आपका फोटो सेंसिटिव सरफेस होता है वहाँ पर जो है आपका लेज़र प्रिंट, जो लेज़र बीम है उसको हम डिफ्लेक्ट करके लेज़र प्रिंटिंग करते हैं। Resolution of laser printer is specified in terms of, तो हमने अभी बात करी थी कि D P I dots per inch आपका रेजोल्यूशन होता है लेज़र प्रिंटर का, तो आप ये भी याद रखें। The output devices make it possible to, output devices ये आपकी व्यू और प्रिंट डेटा करने के लिए यूज़ होते हैं। अ पिक्सल इज अ, पिक्सल क्या है आपका? पिक्सल है आपका पिक्चर एलिमेंट और dot on a screen.
यहाँ पर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपके पास dot matrix printer is unidirectional bidirectional, तो यहाँ पर जो इसका है bidirectional. The rate at which scanning is repeated in a C R T is called, इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम refresh rate. Which of the following is not an example of hardware, इनमें से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? इंटरप्रेटर या आपके आ, जैसे कंपाइलर हो गया, मुझे याद एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है इन्हें क्या कहते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कंपाइलर हो गया, असेंबलर हो गया, या फिर इंटरप्रेटर हो गया, ट्रांसलेटर्स होते हैं या language translators. An example of peripheral equipment is, peripheral हम पहले बात कर चुके हैं, तो इसमें आपका प्रिंटर है। A device that makes copies and reproduce text and images is called, जो कॉपीज बनाता है, रिप्रोड्यूस करता है इमेजेस को, उसे कहते हैं हम printer. Track ball is an example of, track ball आपकी कौन सी है, पॉइंटिंग डिवाइसेस में आती है। Which is the best position for operating the mouse, ठीक है, तो माउस को ऑपरेट करने की सबसे बेस्ट जो है वो आपकी कौन सी कंडीशन है, टेल्स टूवर्ड्स द यूज़र। तो ये आपकी इस तरीके से होती है। अगर हम बात करते हैं माउस के बारे में, तो देखिए जो माउस है वहाँ पर आपके पास क्लिक हो, जब आप क्लिक करते हैं तो आप उससे जो सिलेक्ट करते हैं आइटम को एक स्क्रीन पर, ठीक है, अगर आपने कुछ भी सिलेक्ट करना है तो आप क्लिक करते हैं, ठीक है। अगर आपने डबल क्लिक करते हैं, आप मान लीजिए किसी भी डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं तो आप जो है एक प्रोग्राम को ओपन कर सकते हैं या उस डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हैं। आपने डबल क्लिक से याद रखना, राइट क्लिक जब भी आप करते हैं तो आपको जो है, अगर आप किसी भी फाइल पर राइट क्लिक कर रहे हैं तो आपको यहाँ से लिस्ट ऑफ कमांड्स शो होती है स्क्रीन पर, या फिर आप जो सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट है उसकी प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस कर सकते हैं थ्रू योर राइट क्लिक। ये क्वेश्चन अभी पूछा भी गया था, अभी कोई रिसेंट एग्जाम हुआ था वहाँ पर computer questions में ये पूछा भी गया। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को याद रखें। First computer mouse was built by, तो computer माउस किसने बिल्ड किया था, ये थे हमारे Douglas Engelbart. Which of the following is not a hardware, hardware इनमें से कौन सा नहीं, जावा। जावा आपकी लैंग्वेज है। The transfer of data from a CPU to peripheral devices of computer is achieved through, अगर आप डेटा को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं सीपीयू टू आपके जो पेरिफेरल डिवाइसेस, तो उनमें आप क्या यूज़ करते हैं, आप करते हैं इनपुट या आउटपुट पोर्ट्स, क्योंकि जैसे प्रिंटर्स को आप थ्रू इनपुट या आउटपुट पोर्ट्स के थ्रू ही कनेक्ट करते हैं, तो इसी तरीके से ये क्वेश्चन था। The printer can't print more than character at a time, तो यहाँ पर एक question more than one character at a time आना चाहिए यहाँ पर। तो ये है आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्स हैं जो आपके more than one character at a time वो प्रिंट नहीं कर सकते हैं। All of the following are the example of input devices except, इनमें से इनपुट डिवाइसेस कौन नहीं है, तो यहाँ पर प्रिंटर आपका इनपुट डिवाइस नहीं है, आपका आउटपुट डिवाइस है। The dash key will launch the start button. आपको पता है विंडो की आपका स्टार्ट बटन को लॉन्च कर देती है। Space bar use for the giving spaces, ठीक है। तो ये आपकी क्वेश्चन थे आपके इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस से। तो आपको मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में कि आपका जो लाइट पेन है वो आपका इनपुट डिवाइस है या आपका आउटपुट डिवाइस है, तो आप मुझे बता सकते हैं। बाकी थोड़ी थोड़ी फुल फॉर्म से याद रखिए, जैसे ओ एम आर से आपसे पूछा जा सकता है optical mark reader, O M R sheet भी तो होती है, तो यहाँ पर आप याद रख सकते हैं optical mark reader. M I S M I C R की हम बात कर चुके हैं, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन, ठीक है। तो आप इन चीज़ों को ज़रूर याद रखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं मेमोरी यूनिट्स के बारे में। मेमोरी के बारे में आप जानते हैं कि हमारे पास टू टाइप्स होते हैं मेमोरी के, जहाँ पर हम डेटा स्टोर करते हैं। एक होती है आपकी प्राइमरी मेमोरी, जिसे हम मेन मेमोरी भी कहते हैं, जिसमें आपकी रैम आती है, जिसे रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं, या फिर रीड ओनली मेमोरी जिसे हम रोम कहते हैं। फिर आपके पास आती है सेकेंडरी मेमोरी, जिसे हम ऑक्सिलरी मेमोरी कहते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस आते हैं उसमें। तो वो चीज़ें आपको याद रखनी है। फिर हम जो आपकी रैम होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये आपकी वॉलेटाइल होती है, मतलब जैसे ही लाइट या इलेक्ट्रिसिटी कट ऑफ होती है आपके computer सिस्टम से, आपका सारा डेटा स्वाइप हो जाता है। और जो बात करते हैं रीड ओनली मेमोरी में, यहाँ पर ये नॉन वॉलेटाइल होती है, परमानेंट होती है और ये अपना कंटेंट लूज़ नहीं करती, इवन कि आपकी पावर भी ऑफ हो जाए। सेकेंडरी मेमोरी में आप क्या जाते हैं, जैसे ऑक्सिलरी डिवाइसेस आ जाते हैं, फ्लॉपी डिस्क हो गया आपका, पेन ड्राइव्स हो गए, इस तरीके की चीज़ें सारी आपके उसमें आती है। तो आइए इसके बारे में हम देखते हैं जिस तरीके से भी क्वेश्चन हैं। यूएसबी रेफर्स टू, तो यूएसबी आपका है एक पोर्ट टाइप। मैंने इससे आपसे फुल फॉर्म पूछी थी, तो इसका होता है यूनिवर्सल सीरियल बस, ठीक है। तो यहाँ पर ये होता है इसका मीनिंग। डीवीडी रेफर्स टू, डीवीडी क्या है आपके, डीवीडी है digital video disc, option C is the right answer. A nibble is equal to, nibble कितना होता है, निबल आपने याद रखना है फोर बिट्स के इक्वल होता है, क्वेश्चन पूछा गया है। A byte can represent any number between zero and two fifty five, तो यहाँ पर ये बनेगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका द टर्म गीगाबाइट, गीगाबाइट कितना होता है, वन जी बी, ठीक है। वन जी बी में आपके आते हैं ten twenty four megabytes, option three is the right answer. The technique that extend storage capacities of main memory beyond the actual size of the main memory is called. जब आप आपकी जो मेमोरी है, स्टोरेज कैपेसिटी, आप उसे एक्सटेंड करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम वर्चुअल स्टोरेज।
फ्लैश इज, ये क्या आपके पास है, सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है, या आपके पास रोम है, रैम है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option two, hardware. Which of the following can hold maximum data. तो ये क्वेश्चन पूछा गया था अभी एग्जाम में कि आपके पास तीन चार ऑप्शंस दिए गए थे कि सबसे ज़्यादा डेटा किस में होल्ड होता है। तो सबसे ज़्यादा जो हमारा डेटा है वो आपका होल्ड होता है आ, इसमें अगर हम देखें इन ऑप्शंस में तो आपका जो है मैग्नेटिक टेप्स, मैग्नेटिक टेप्स जो है आपकी वो होल्ड कर सकती है वन टेराबाइट, वन टी बी तक, यानी कि अराउंड अराउंड हज़ार जी बी तक का वो डेटा होल्ड कर सकती है। अगर आप बात करते हैं ऑप्टिकल डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क में आपके आते हैं जैसे सी डी हो गई, डी वी डी हो गई, आपकी ब्लू रे डिस्क हो गई, ये चीज़ें सब इसमें आती हैं। तो फ्लॉपी डिस्क का तो देखिए अगर हम बात करते हैं कैपेसिटीज़ के बारे में बात करते हैं, फ्लॉपी डिस्क में आ, अगर हम बात करते हैं, अगर आपकी फ्लॉपी जो है वो आपकी 5.25 इंचेस की है तो उसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है बहुत ही कम है, 1.2 एम बी। और अगर हम बात करते हैं फ्लॉपी डिस्क जो आपकी 3.5 इंच की है तो उसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो ओनली 1.44 एम बी है। अगर आप बात करते हैं फ्लॉपी डिस्क जो आपकी 8 इंच की है तो उसकी सारी कैपेसिटी है 80 के बी टू 242 के बी के बीच में। अगर हम बात करते हैं हार्ड डिस्क की, ठीक है, ये भी आपकी एक मैग्नेटिक स्टोरेज मेथड ही होता है, तो हार्ड डिस्क में आप वन टी बी तक आप डेटा स्टोर कर सकते हैं। बात करते हैं आपकी C D ROM, compact disc read only memory, ठीक है, तो सी डी में अगर हम बात करें तो सी डी की जो कैपेसिटी है आपके पास वो अराउंड आपके पास छः सौ अस्सी एम बी तक, या मान लीजिए आप सात सौ एम बी तक आप कह सकते हैं। डी वी डी की कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती थी बाद में जब डी वी डी चली थी, तो डी वी डी की जो कैपेसिटी अराउंड 4.7 जी बी से आप ले सकते हैं सत्रह जी बी तक, इतना डेटा इसमें स्टोर कर सकते हैं। पेन ड्राइव, पेन ड्राइव्स का तो आपको पता ही है, पेन ड्राइव्स आप अराउंड पंद्रह पाँच सौ बारह जी बी तक आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। मैग्नेटिक टेप्स के हम बारे में बात कर चुके हैं, मैग्नेटिक टेप्स जो हैं आपकी वो एक टी बी तक स्टोर कर सकती हैं। मैंने ब्लू रे डिस्क की बात करी थी, ब्लू रे डिस्क तो वो आपका अराउंड अराउंड डेटा कंटेन कर सकती हैं ट्वेंटी फाइव जी बी तक, तो आप ये इम्पॉर्टेंट है, इसे आप याद रखें। Which storage device is mounted on reels? Mounted on reels कौन से होते हैं आपके magnetic tapes. Which of the following memory chip is faster? तो आपकी जो स्टैटिक रैम होती है एस आर एम, देखिए डी आर एम ये आपके सारे ही रैम के पार्ट्स हैं, जैसे static random access memory and D R A M आपकी डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो आपके एस आर एम ये आपकी फास्ट होती है।
A disk content that is recorded at the time of manufacture and this can't be changed or erased by the user. ये होती है आपकी रीड ओनली मेमोरी। <coughs> हमने बात करी थी रोम की कि जब आपकी मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पर ही आप इसे प्रोग्राम कर देते हैं, आप इसे इरेज नहीं कर सकते हैं, ना ही इसका डेटा लूज होता है इन केस जब आपकी इलेक्ट्रिसिटी या पावर सप्लाई कट ऑफ हो जाती है। तो आपका यही आपकी रैम, सॉरी रोम जो होती है आपकी नॉन वॉलेटाइल, मतलब डेटा लॉस नहीं होता है। Which of the following is example of optical disc. मैंने अभी आपसे बात करी थी ऑप्टिकल डिस्क, तो ये आपकी, अ, डिजिटल, अ, वीडियो डिस्क यहाँ पे वर्सेटाइल है। डिजिटल वीडियो डिस्क आपकी, अ, इसमें आएगा option first. Cache and, and main memory will not be able to hold their content when the power is off. They called, देखिए जो भी जब आपकी पावर ऑफ हो जाती है और वो अपना डेटा लूज कर देते हैं, व्हाट वी कॉल देम, उन्हें कहते हैं हम volatile. The term refers to the sto-, uh, data storage system that make it possible for computer or electronic device to store and retrieve data. आप डेटा को स्टोर करते हैं, जब ज़रूरत पड़ती है उसे रिट्रीव कर, रिट्रीव करते हैं, उसे निकालते हैं, खोजते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम स्टोरेज टेक्नोलॉजी, क्योंकि स्टोर डेटा करते हैं फिर वहीं से आप रिट्रीव करते भी हैं। Is the process of dividing the disk into tracks and sectors. कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option B, formatting is the process of dividing the disk into tracks and sectors. Which of the following is not an access method. तो इनमें से कौन सा एक एक्सेस मेथड नहीं है, इसका जो राइट आंसर है हमारा option third, continuous. The dash directory is mandatory for every disk. तो कौन सी रूट डायरेक्टरी जो होती है वही आपकी सारे फोल्डर्स वगैरह की नॉलेज रखती है, तो ये बहुत ही मैंडेटरी होती है। Frequently accessed information is held in, जो आपकी फ्रिक्वेंटली एक्सेस्ड इंफॉर्मेशन है आपकी वो होती है आपकी कैशे मेमोरी में। The primary device that a computer user to store information is, आप कहाँ पर यूज़ करते हैं, आप स्टोर कहाँ करते हैं डाटा, आप करते हैं हार्ड ड्राइव्स में। A removable magnetic disk that holds information is, जिसे आप मूव रिमूव भी कर सकते हैं, मैग्नेटिक डिस्क है वो होती है आपकी floppy disk. Computer memory is normally measured in, जो स्मॉलेस्ट यूनिट है आपकी वो है आपकी बिट, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर बात करें कि नॉर्मली हम जो मेज़र करते हैं वो किसमें हम मेज़र करते हैं, वो मेज़र करते हैं हम एम बीज में, मेगा बाइट्स में। बात करते हैं अगर आपसे स्मॉलेस्ट यूनिट की बात करते हैं तो ये बिट है, और आपसे अगर मान लीजिए हाईएस्ट मेमोरी मेजरमेंट यूनिट के बात में करते हैं तो आपके जियोप बाइट, जी ई ओ पी
byte. In order to reproduce sound a compact disc, CD audio player uses a audio player क्या यूज़ करता है? ऑडियो प्लेयर जो आपका यूज़ करता है वो है laser beams. In CD ROM drive is used to play compact disc, play music, install, control digital information. तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है to play compact disc. Full form of MB आपको पता ही है मेगाबाइट्स है। Information stored in a RAM needs to be, जो आप रैम में कुछ भी स्टोर करते हैं it should be refreshed periodically. Memory is made up of, memory किससे बनकर मिली होती है? तो ये मिलकर बनती है large number of cells. Floppy disk are organised as, तो आपकी जो फ्लॉपी डिस्क होती हैं वो उसे आप ट्रैक्स एंड सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं। The storage device used to compensate for the difference in the rates of flow of data from one device to another is termed as, तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम buffer. Unit of storage capacity, you know it's bit. Which of the following is not a ROM read only memory, तो इनमें से कौन सी नहीं है? तो ये बाकी सभी हैं एक्सेप्ट फोर। प्रोम शायद प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी है, ई प्रोम आपकी erasable programmable read only memory है, और ई ई प्रोम आई थिंक आपका जो है electro electronically erasable programmable read only memory. तो इस तरीके की इनकी कुछ आ, आपका जो है आ, बनता है। Dash is the ability of device to jump directly to requested data. इनमें से किसके पास एबिलिटी है टू जो भी आपको रिक्वेस्ट डेटा है उस पर डायरेक्टली जंप करने के लिए, तो ये आपका random access. Dash is the amount of data that a storage device can move from the storage to the computer per second. इसे कहते हैं हम data transfer rate. Virtual memories, it's an illusion of extremely large main memory. Dynamic RAM consume dash power and then the static. ये जो डायनेमिक रैम्स हैं वो आपकी स्टैटिक रैम से स्लोअर होती है, तो हम देखते हैं स्लोअर यहाँ पर है, यहाँ पर है, but it consume less power. तो यहाँ पर dynamic RAM consume less power and slower than the static RAMs. Magnetic tape is not practical for application when data must be quickly record because tape is, क्योंकि ये आपकी जो है सिक्वेंशियली एक्सेस मीडियम है, तो यहाँ पर इसे आप यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आ गया ऑप्शन टू। नेक्स्ट है आपके पास
Both the ALU and the control sections have special purpose storage location which we call them, उन्हें कहते हैं हम आपका जो ऑप्शन टू है registers. The capacity of 3.5 inch floppies अभी हमने बात करी थी, तो ये है आपके पास 1.44 MB। Uh, where the programs and data to be used by the computer available, ये आपकी होती है स्टोरेज फैसिलिटी या यूनिट में, तो ऑप्शन थ्री आपका राइट आंसर है। The difference between memory and storage is that memory is, memory आपकी टेम्परेरी भी हो सकती है, स्टोरेज आपकी परमानेंट है। क्योंकि देखिए अगर आप बात करते हैं वहाँ पर डेटा लूज़ हो जाता है आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी में, रैम में, बस स्टोरेज आपकी जो है वो परमानेंट है, जैसे आपकी पेन ड्राइव्स वगैरह हैं इस तरीके से। Which of the following is the magnetic storage device, तो आपको पता है मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस में आपकी हार्ड डिस्क भी आती है, फ्लॉपी डिस्क, फ्लॉपी डिस्क भी आती है, और जी यही चीज़ें आपकी, या मैग्नेटिक टेप्स भी आपका एक मैग्नेटिक मीडियम है। Acts as a temporary high speed holding area between the memory and the CPU, thereby improving processing capabilities. तो आपको ये पता है, इसका आंसर आप जानते होंगे, ये आपकी cache memory. Storage that retains in data after power is turned off, ठीक है, पावर आपकी चली गई तो वो भी आप डेटा रिटेन करते हैं, उसे कहते हैं हम volatile, non volatile storage. Option two is the right answer. Which of the following are the advantage of C D ROM as a storage media? तो क्या आपके पास एडवांटेज है? C D ROMs make less error than magnetic media. देखिए मैग्नेटिक मीडिया का ये प्रॉब्लम है कि इन केस आपने कहीं भी जहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, वहाँ पर ये आपके डेटा को ख़राब हो सकता है। इस तरीके के जो प्रॉब्लम्स है आपकी जनरली आप मैग्नेटिक मीडिया में फेस करते हैं, तो इसलिए आपकी जो सी डी रोम्स है वो आपकी लेस एरर वाली होती हैं। Which of the following is the smallest storage capacity? Storage capacity smallest होती है आपकी फ्लॉपी डिस्क में। The computer abbreviation you know it's kilobyte. The term bit is short for, um, short for the term bit is short for your binary digit. 1 megabyte is equal to 1 megabyte is equal to your 1024 KB. यहाँ पर KB में देखिए आपको पता चल जाएगा। Is the smallest memory measurement unit. Bit आपकी स्मॉलेस्ट होती है, ठीक है, 8 बिट आपके बनाते हैं 1 बाइट। इसके बारे में अभी हम बात करेंगे। हाईएस्ट यूनिट ऑफ इंफॉर्मेशन, तो हाईएस्ट है आपकी जॉब बाइट।
One one zero one series for four bits और binary digit is known as, इसे हम क्या कहते हैं, उसे फोर जो आपकी बिट्स को हम कहते हैं nibble. The size of any word number in computer is measured in, ये मेजर होती है बिट्स में। A nibble is equal to, ठीक है, आपकी जो निबल है वो आपके फोर बिट्स के इक्वल होता है। Kilo bytes equal to how many bytes, ये होते हैं आपके एक हज़ार चौबीस, ये आप जानते हैं। Which of the following represent one billion characters, one billion characters कौन रिप्रेजेंट करता है, ये है आपका giga bytes. A byte is a collection of, ये है आपके eight bits. Which of the following statement is valid, तो यहाँ पर जो वैलिड है वो है आपकी one M B equals to your ten twenty four kilo bytes. Which of the following is the smallest measure of storage, ये तो आप जानते हैं बाइट है। How many bytes there in one gigabyte, giga होता है आपका ten raised power nine, mega होता है ten raised power six. The prefix kilo refers to one thousand approximately. The collection of eight binary digits zero and one in a string format is known as, तो इसे क्या कहते हैं हम, बिट। देखिए ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, हमने काफ़ी क्वेश्चंस कर लिए, आई थिंक हमने दो सौ तीन सौ क्वेश्चंस तो किए होंगे, तो आई होप आपको ये समझ आए होंगे। थोड़ा बात कर लेते हैं आप मेमोरी के बारे में। तो आपको पता है बिट आपकी स्मॉलेस्ट यूनिट है, एट बिट से आपके वन बाइट बनता है और आपकी एट बिट में आपके टू निबल्स होते हैं, क्योंकि फोर बिट्स का आपका एक निबल होता है। अगर हम बात करते हैं स्टोरेज की, अगर आपको पता है कि ten twenty four G B से आपका बनता है वन टेराबाइट का स्टोरेज, आपको पता है। मैं बड़ी यूनिट से स्टार्ट कर रहा हूँ ताकि हम और जान सकें। अब जो वन टेराबाइट है, ठीक है, अगर आप एक हज़ार चौबीस टेराबाइट की बात करते हैं, टी बी के बाद बनता है आपके पास पी बी, वन पी बी यानी कि वन पेटाबाइट। तो टेन ट्वेंटी फोर पेटाबाइट्स कि, किसके इक्वल होते हैं, ये होते हैं आपके वन ई बी यानी कि एक्साबाइट के। और आपकी जो one, one zero two four exabyte है, ये किसके इक्वल होते हैं, यह होते हैं आपके वन जेटाबाइट। और one zettabyte, one zero two four zettabyte किसके इक्वल होता है आपके योटाबाइट। और जो टेन ट्वेंटी फोर योटाबाइट है वो आपके एक ब्रोंटोबाइट, ठीक है। और जो लास्ट में आपकी जो टेन ट्वेंटी फोर
आपके हैं ब्रोंटोबाइट है, ब्रोंटोबाइट है वो आपके बनते हैं वन जियोबाइट। तो geobyte is your the highest measuring unit है आपकी, ये आप समझ गए होंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बाकी हम देखेंगे जिस तरीके से इस वीडियो पर रिस्पांस मिलता है, हम बाकी टॉपिक्स को भी कवर करेंगे आपके एग्ज़ाम से पहले अगर रिस्पांस अच्छा मिलता है। तब तक अच्छे से प्रिपेयर करें, बिकॉज ये क्वेश्चंस बहुत सिंपल भी आते हैं, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस भी आते हैं आपके जीओ में। बट मेन कन्फ्यूजन है कि जितना आपको अच्छे से आता है वहाँ पर आपसे मिस्टेक ना हो, और आपके पास एक थोड़ा सा वाइल्ड गैसेस लगाने से बेटर है आपको थोड़ी नॉलेज हो, ताकि आप फिफ्टी फिफ्टी लेकर आंसर्स को वहाँ पर करेक्ट कर सकें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, आप और भी वीडियोस देख सकते हैं। Till then have a good time, take care.